हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको बिहार में आने वाली अपकमिंग वैकेंसियाँ, विज्ञापन, सीटों की संख्या, रिजल्ट कब तक होगा या परीक्षाएँ कब तक होगी, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। तो आज की जो सबसे बड़ी जो खबर रहेगी वो BSSC से संबंधित रहेगी, सीजीएल से, और ये सब अपडेट मैंने अगले सप्ताह भी दिया था और उसमें अगर कोई चेंज नहीं हुआ है तो मैं उसे चेंज नहीं किया हूँ, जिसमें चेंजिंग हुआ है उसको मैं आपको आज अपडेट बताऊंगा। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें। तो क्या है, पहला छियासठवीं BPSC का विज्ञापन, पदों की संख्या लगभग दस सौ के एक हज़ार के ऊपर है और ग्यारह सौ पद हो सकती है, है और छियासठवीं BPSC का। और ये जो वैकेंसी है या तो जुलाई लास्ट में आएगा, नहीं तो अगस्त में आने की पूरी संभावना इसकी बनी हुई है। और एग्जाम अनुमानित जो एग्जाम है वो आपको दिसंबर 2020 में इलेक्शन के बाद ही होगी, इलेक्शन से पहले एक से एग्जाम नहीं होगी। और ये जानते हैं कि सिलेबस इसकी संभावना नहीं के बराबर है और ये पूरी तरह जो कि आपको जिस तरह से पिछले BPSC रही है उसी तरह के पैटर्न रहेगा। आपको डेढ़ सौ प्रश्न रहेंगे, दस मैथ रहेंगे, तीस करेंट अफेयर्स रहेंगे, साइंस रहेंगे आपको तीस के आसपास, बीस या तीस मुझे याद नहीं है उतनी, तो बीस या तीस जो भी साइंस रहेंगे और भूगोल और जो अन्य जो पैटर्न है लगभग वही रहेगा। पांच ऑप्शन भी रहेंगे, कोई सी सेट नहीं आएगा और इसमें कन्फ्यूजन होने की बात नहीं है। अगर चेंजिंग होती तो कैबिनेट से अप्रूवल मिल जाता और परीक्षाएँ है जो कि, क्योंकि परीक्षा का इधर संभावना है नहीं और विज्ञापन जल्द, क्योंकि इलेक्शन से पहले आना है तो आपको संभावना है कि जुलाई लास्ट या अगस्त में तो हर हाल में आनी है। अब आते हैं जो सबसे बड़ा खबर BSSC CGL-3 का। तो आप कह सकते हैं कि सीटों की संख्या ये कम क्यों हो रही है। पहले तो आपने पंद्रह सौ से दो हज़ार जो जैसी खबरें मिल रही है उसके अनुसार पदों की संख्या बारह सौ से पंद्रह सौ तक ही रह सकती है, कम हो सकती है। और विज्ञापन जो है आपको जुलाई में नहीं आएगा, अगस्त के फर्स्ट वीक में है जो कि आपको संभावना है। बहुत सारे लोग कह सकते हैं कि आपने फिर बढ़ा, तो मैं कुछ नहीं करता, मेरे पास जो अपडेट आता है मैं आप लोगों को प्रीफर कर देता हूँ। आप लोगों को अच्छा लगे या ना लगे, मैं आप लोगों को प्री एग्जाम है जो कि जनवरी दो हज़ार इक्कीस में संभावना है। और जो BSSC CGL-1 का रिवाइज जो रिजल्ट है वो आपको बीस जुलाई तक संभावना है कि ये आएगी। उसके बाद पंद्रह दिन के अंदर है जो कि आपको BSSC CGL-3 का विज्ञापन आएगा। और सिलेबस तो आप लोग कई बार मैंने बताया है कि आपको ये ऑब्जेक्टिव लेवल की, इसलिए लोग बहुत सबसे ज़्यादा लोग इससे जुड़े हुए हैं कि BSSC एक तो इसमें हाइट की प्रॉब्लम, अगर आप बिहार दरोगा जाएँ तो निश्चित रूप से हाइट का रहता, और इतनी अच्छी ग्रेड पे की नौकरी है जो कि खासकर बिहार में वो भी ऑब्जेक्टिव लेवल है। अगर आप इतने छियालीस सौ ग्रेड पे पर जाना है तो आपको BPSC कंप्लीट करनी पड़ेगी और उसमें अगर रैंक पीछे आया तब आपको छियालीस, लेकिन ऑब्जेक्टिव लेवल की है सबसे, जिनका ना इसमें इंग्लिश से कोई वास्ता, अगर आप सेंट्रल एसएससी में जाएंगे तो आपको इंग्लिश से पाला पड़ेगा। और यहाँ पर है कि जिनकी मैथ और रीजनिंग और साइंस, अगर ये तीनों पर अच्छी पकड़ है, अगर नहीं है तो इसको सुधार कर पकड़ बना लेते हैं तो उनके रिजल्ट के चांस। यहाँ जीएस जो ज्ञाता हैं और मैथ और रीजनिंग औसत है उनका रिजल्ट नहीं होता है, होता भी तो रैंकिंग पीछे आती या सिलेक्शन फाइनली नहीं होता। तो B S S C C G L three में यही है कि मैथ और रीजनिंग और साइंस अच्छी होनी चाहिए, तभी है जो कि आपकी रिजल्ट, अगर नहीं है तो आपको करनी पड़ेगी। और तो ये हो गए B S S C C G L three का जो नया अपडेट है वो आप लोगों को बता दिया। उसके बाद बिहार दरोगा की जो विज्ञापन है वो पच्चीस सौ है, या तो सितंबर में सोलह, क्योंकि सोलह सितंबर के आसपास है जो कि आपको लग, जो आचार संहिता है वो लग सकती है, तो उसके पहले आएगी या नहीं तो फिर आपको दिसंबर में ये विज्ञापन आएगी, लगभग पच्चीस सौ के आसपास रहेगी। और कितनी सीटें टोटल है जो कि खाली है वो आज के सवेरे मैंने बताया था, उसको आप देख सकते हैं। प्री एग्जाम है जनवरी या दो हज़ार इक्कीस या मार्च दो हज़ार इक्कीस में इसकी संभावना बन रही है। उसके बाद आपको बिहार सिपाही का भी विज्ञापन है जो कि दस हज़ार के लगभग आएगा, ये भी है जो कि सितंबर 2020 या दिसंबर 2020 प्री एग्जाम, इसका भी जनवरी 2021 या मार्च 2021 में हो सकता है। इसमें भी आपको सौ प्रश्न रहेंगे, पच्चीस हिंदी, पच्चीस मैथ और रीजनिंग रहेंगे और इसमें इंग्लिश भी रहेंगे और जीएस तो रहेगा ही। उसके बाद है B S S C inter level second, पदों की संख्या लगभग 2000 से 3000 ही रहेगी। विज्ञापन संख्या अगस्त से जो संभावित है ये भी अगस्त और सितंबर में ही संभावना है इसकी। प्री एग्जाम मार्च 2021 और तो इसका भी पैटर्न है जो कि B S S C C G L three की तरह है, डेढ़ सौ प्रश्न रहेंगे। B S S C C G L three में भी आपको पुस्तक ले जानी पड़ेगी प्री में, और इसमें भी आप पुस्तक ले जा सकते हो। बिहार की एकमात्र ऐसी परीक्षा है जिसमें आप पुस्तक है जो कि आप ले जा सकते हैं, और इसमें B S S C C G L three और B S S C inter level ही है। उसके बाद आते हैं विश्वविद्यालय के नौ हज़ार पदों का विज्ञापन जुलाई या अगस्त में दो हज़ार बीस में आ सकता। बहुत सारे लोगों ने पूछा बीस हज़ार की जो कर्मचारियों की जो विज्ञापन, तो अगर सब सब चीज़ सही रही तो ये भी आपको आचार संहिता के पहले आ सकती है। फिर इंजीनियरिंग कॉलेजों एवं पॉलिटेक्निक कॉलेज के शिक्षकों को उनतीस सौ, इसका जो विज्ञापन का प्रारूप है जो कि जल्द ही तैयार हो गया है, अब निकलने वाली है बहाली, तो आपको 2020 में जुलाई ही में ही संभावना है कि आपको हर हाल में आ जाएगी, क्योंकि आज या कल के अखबारों में दिया हुआ था कि इसका प्रारूप तैयार कर लिया गया है विज्ञापन निकालने के लिए, तो अब ज़्यादा समय इसमें नहीं लगे। पटना हाईकोर्ट में असिस्टेंट का दो सौ सड़सठ पद है जो कि ये भी संभावना है कि आपको जल्द ही विज्ञापन या तो अगस्त में मिल जाए या सितंबर तक है जो कि आपको जल्द ही जारी हो जाएगा। पटना हाईकोर्ट में असिस्टेंट, ये भी छियालीस सौ ग्रेड पे की पोस्ट है। अब ये संभावित तिथि दरोगा का तो मैंने बताया था पिछले भी जो वीडियो डाला था उसमें सोलह या तेईस, लेकिन तेईस अगस्त को ही हुआ। उसके बाद बिहार इन्फोर्समेंट जैसी चर्चा है वो आपको तेरह सितंबर को दो हज़ार बीस को। B S S C inter level mains ये भी परीक्षा है जो कि आपको सितंबर में ही संभावना है।
पैंसठवीं BPSC मेंस एग्जाम चार अगस्त से शुरू है, सब लोग जानते हैं। और BPSC असिस्टेंट इंजीनियर एग्जाम है जो कि तेरह जुलाई को टलने का आसार, सोमवार को मीटिंग होगी BPSC में, अगर उसमें फैसला ज़्यादा चांस है कि आपको टलने के ही आसार है, क्योंकि काफ़ी प्रॉब्लम, बहुत सारे लोग दिल्ली में फंसे हुए हैं या कहीं बाहर फंसे हुए हैं, उनको आना काफ़ी मुश्किल है। और फिर मुश्किल आना, आने के बाद ये होटल में ठहरेंगे, होटल भी अभी जो कि छानबीन के द्वारा जो तो कहीं ना कहीं है जो कि मुश्किलें हैं। और बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि क्या BPSC मेंस जो है पैंसठवीं वो चार अगस्त से शुरू हो, तो ये आगे के रणनीति पर निर्भर करेगा। हालांकि आयोग भी विचार कर रहा है, अभी तक कंफर्म हुआ नहीं, लेकिन इन्होंने वेबसाइट पर दे दिया है, अभी तक केंद्र की सूचना अभी नहीं आई है। तो ये BPSC भी इस पर है जो कि विचार कर रही है। और बीएसएससी इंटर लेवल मेंस की परीक्षा की अभी कोई डेट नहीं है, लेकिन संभावना है कि सितंबर में हो सकती है और अक्टूबर में भी हो सकती है। डेट टकराना नहीं चाहिए। बहुत सारे लोग जो बात किए थे बीएसएससी, तो वो ऐसा नहीं है कि आपको आचार संहिता लग गई तो परीक्षा नहीं होगी, परीक्षा हो सकती है, लेकिन आपको उस डेट में नहीं होनी चाहिए जिससे कि परेशान चुनाव इलेक्शन हो में परेशानी ना हो। तो ये रही आज की अपडेट। तो सबसे बड़ी जो आज की अपडेट मैंने दिया वो B S S C C G L one की जो रिजल्ट है वो रिवाइज रिजल्ट वो बीस जुलाई तक है और फर्स्ट वीक में, अगस्त फर्स्ट वीक में विज्ञापन आ रही है। और आप लोगों को उम्मीद है कि इस बार इंतज़ार है जो कि ख़त्म हुआ, क्योंकि दो से ढाई सालों का इंतज़ार, खासकर बी एस एस सी जो सी जी एल थ्री है, इस टू जो है वो आपको 2014 में आई थी, सी जी एल वन दो हज़ार दस में आई थी, और उससे पहले जो बहाली होती थी वो उन्नीस सौ निन्यानवे में आई, मतलब ग्यारह साल के बाद आया, फिर चार साल के बाद, फिर सात छः साल के बाद आ रही है। तो क्योंकि एक ही बार बहुत बहुत बड़ी वैकेंसियाँ मिलती है और जो लोग इसमें जो कि सिलेक्ट हो जाते हैं उसके बाद इनके पास अच्छा मौका रहता है। बहुत सारे लोगों के एज भी काफ़ी, क्योंकि कई ज़्यादातर जो कैंडिडेट हैं वो सर्विस करते रहते हैं। तो इसी के साथ धन्यवाद।